Hello everyone, welcome in PAARTH English classes. और आज जो पोएम हम लोग कवर करने जा रहे हैं बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अच्छी है और जब हम लोग इसे पढ़ेंगे तो होप कि आपको बहुत अच्छा लगेगा बाद में। The voice of the rain, तो वॉइस ऑफ द रेन इसे कंपोज किया है Walt Whitman ने। बहुत अच्छा कंपोज किया है इन्होंने। देखिए इतनी खूबसूरती से इन्होंने एक नॉन लिविंग थिंग को कैसे लिविंग थिंग बता करके प्रेजेंट किया है। जैसे इसमें क्या है, देखिए अगर हम लोग टॉपिक जो टाइटल है इसका the voice of the rain, इसको अगर हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे तो देखिए ये पता चलता है कि जो रेन है देखिए वो नॉन लिविंग है और जो ह्यूमन बीइंग तो नहीं है कि वो बोल सकती है, बोलने का काम तो सिर्फ वही है ना जो लिविंग थिंग है वो कर सकते हैं। लेकिन जो पोएट हैं वो कहना चाह रहे हैं कि the voice of the rain, तो इट मीन्स कि जो बारिश है वो बोलती है, ठीक है, जो, जो बारिश है उसकी वॉइस है। तो इट मीन्स कि उन्होंने एक नॉन लिविंग थिंग को लिविंग की तरह प्रेजेंट किया है। और यहाँ पे देखिए एक जो आपका figure of speech personification use किया गया है, क्योंकि मानवीकरण उसमें जो है नॉन लिविंग थिंग को लिविंग मानकर ही प्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा टाइटल है the voice of the rain, इसमें जो है हमारा पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है। इवन पूरे पोएम में जो है पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है क्योंकि उन्होंने रेन को बात करते हुए बताया है। ओके, तो लेट्स बिगिन और देखते हैं इस पोएम को पढ़ करके डिटेल में। फर्स्ट स्टेंजा देखते हैं, एंड हु आर्ट दो। ठीक है, तो ये देखिए ये जो आर्ट है तो ये मॉडर्न इंग्लिश में नहीं यूज़ होते हैं, ये पहले जो है एंशिएंट इंग्लिश में यूज़ होते थे। इसका मीन्स है R, A R E R, लेकिन इसमें ये है art. Thou, T H O U, thou means you, ठीक है, जो फिर वही सेम थिंग कि वो इंसेंट में यूज़ होता था, मॉडर्न इंग्लिश में इस तरह नहीं यूज़ करते हैं। तो ये दाउ जो है क्या है, you. Clear. Said I to the soft falling uh, shower, which is strange to tell, give me an answer as here translated. तो देखिए पहले मैं टू लाइंस को क्लियर कर रही हूँ कि जो पोएट है वो ये कह रहे हैं कि एंड हु आर्ट यू, ठीक है, कि तुम मतलब कि तुम कौन हो, ठीक है, वो पूछते हैं कि तुम कौन हो।
Said I to soft falling shower कि मैंने जो है पोइट ने पूछा कि तुम कौन हो? किससे पूछा? रेन से पूछा। ठीक है, देखिए यहाँ कॉन्वर्सेशन है ना आ, कि पोइट और रेन के बिटवीन तो देखिए उन्होंने बताया ना कि जो रेन है उसने रिप्लाई किया पोइट को। तो ये एक स्ट्रेंज बात है लेकिन उन्होंने देखिए यहाँ पर बताया कि किस तरीके से रेन ने उनको रिप्लाई किया। क्लियर? तो उन्होंने पूछा कि हु आर यू मतलब जो यहाँ पे लिखा है हु आर टी दाउ लेकिन ये क्या है? हु आर यू तुम कौन हो? सेड आई मैंने मैंने कहा to soft falling shower shower मतलब वो जो छोटा बहुत ही बौछार गिरती होती है, बारिश की बौछारें होती हैं हल्की हल्की बौछारें गिरती रहती हैं। तो मैंने उन बारिश से पूछा, जो हल्की हल्की बारिश गिर रही थी, मैंने उससे पूछा कि तुम कौन हो? Which is strange to tell अब ये बताने में बहुत अजीब लग रहा है कि बच, बताने में या समझने में बहुत अजीब है कि रेन ने रिप्लाई किया। गिव मी एन आंसर तो पोइट कहते हैं कि ये बहुत अजीब है बताने में, लेकिन गिव मी एन आंसर कि मुझे जो है रेन ने रिप्लाई किया, मुझे जवाब दिया एज हेयर ट्रांसलेटेड और जो उसने मुझे रिप्लाई किया, मैंने उसको वैसे ही यहाँ पर अनुवाद कर दिया। ट्रांसलेटेड मतलब वैसे ही मैंने उसको यहाँ पे ट्रांसलेट करके लिखा है। ठीक है, क्या है देखिए उन्होंने क्या लिखा है और रेन ने क्या रिप्लाई किया। I am the poem of earth अब ये जो आई आई है, ये किसके लिए यूज हुआ है? रेन के लिए, क्योंकि रेन रिप्लाई कर रही है। I am the poem of earth मैं जो पृथ्वी की कविता हूँ। ठीक है तो जो पोएम है रेन अपने आप को पोएम से कंपेयर कर रही है। वो कह रही है कि मैं पृथ्वी की कविता हूँ। Said the voice of the rain rain की जो वॉइस है, उसने कहा, रेन ने बताया। Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea अब देखिए, पहले तो बात करेंगे इटर्नल कि इटर्नल मीन्स क्या होता है? समथिंग नॉट एंडिंग जिसका कुछ ऐसा जिसका अंत नहीं होता है, जो आ, हमेशा रहती है। इम्पेल्पेबल क्या है? ये है something that can't be touch कुछ ऐसा जिसको हम छू नहीं सकते, सिर्फ हम उसको फील कर सकते हैं, ठीक है, महसूस करते हैं। Out of the land and the bottomless sea तो वो कह रही हैं कि देखिए यहाँ पे एक जो वाटर साइकिल आपको पता होगा, जो वाटर साइकिल होता है, आपने पढ़ा होगा अपने साइंस सब्जेक्ट में वाटर साइकिल के बारे में, जो कि हमेशा चलता रहता है, वो कभी डे नाइट फॉर एवर वो कभी बंद नहीं होता है। वाटर साइकिल जो होता है कि जो रेन की जो ड्रॉप्स होती हैं वो आती हैं पृथ्वी पर, फिर वो सी में जाती हैं, वहाँ पे मिलती हैं और फिर वही जो ड्रॉप्स होती हैं वहाँ से वेपर होकर के फिर स्काई में जाती हैं और स्काई में जाने के बाद वो क्लाउड हो जाती हैं। क्लाउड होने के बाद फिर वो वहाँ फिर अपने फॉर्म को चेंज करके वो जब नीचे आती हैं, बारिश के रूप में नीचे आती हैं। तो जो ये साइकिल है वाटर साइकिल, ये क्या है, चलता रहता है। तो वही वो बारिश यहाँ पे उसी को एवापोरेशन आपको मालूम होगा, वाष्पीकरण जिसे कहते हैं। तो वो जो है आ, वही यहाँ पे बताने की जो रेन है उसने उसी के बारे में बताया है कि इटर्नल, कि मैं जो है कभी भी मेरा अंत नहीं होता है, मैं हमेशा वैसी ही रहती हूँ, मेरा कोई अंत नहीं है। आई राइज मतलब मैं उठती हूँ, impalpable out of the land मतलब मैं आ, मतलब उठती हुई दिखाई पड़ती, मतलब दिखाई महसूस किया जा सकता है, दिखाई तो नहीं पड़ती कि जब वो वाष्प बन करके वेपर बन करके ऊपर जाती हैं एंड द बॉटमलेस सी यानी कि समुद्र से। देखिए बॉटमलेस का मतलब हो गया कि जिसका कोई बेस ना हो, ठीक है, इतना आ, मतलब बॉटमलेस जिसका कोई बेस ना हो। तो समुद्र में जब वो आती है ड्रॉप तो फिर उसके बाद क्या होता है, वो वहीं से फिर वेपर के रूप में ऊपर चली जाती है स्काई में, ठीक है, और वहाँ जा कर के वो क्लाउड बन जाती है। तो रेन वही बता रही कि मेरा कभी कोई अंत नहीं होता है, मैं फिर आ, उस आ, समुद्र से उठती हूँ, उठ करके वेपर के रूप में फिर स्काई जाती हूँ और वहाँ से फिर मैं क्लाउड के फॉर्म में, वहाँ पर मैं क्लाउड फॉर्म में हो जाती हूँ, फिर वहाँ से मैं फिर जब नीचे आती हूँ अर्थ पे तो रेन के फॉर्म में आती हूँ। तो ये साइकिल दिन रात चलता रहता है, फॉरएवर है, ये ख़त्म नहीं होता है। तो मैं ऐसी हूँ, मतलब मैं ऐसी हूँ, वो ये बताना चाह रही हैं कौन, rain. Upward to heaven where whence vaguely form all together change and yet the same. तो यानी कह रही हैं कि जब बा, जो बारिश होती है, जो रेन होती है, वो वाटर साइकिल जब चलता है तो वो वेपर फॉर्म लेकर के कहाँ जाती है, upward to heaven, heaven in the sense sky, आकाश में जाती है। और whence vaguely form formed all together, तो वैगुली होता है नॉट क्लियर, जो क्लियर ना हो, अस्पष्ट हो। तो वो इसी तरीके से जो दिखता नहीं है उस फॉर्म में ये जो चेंज होती रहती हैं उसके फॉर्म्स, वो चेंज होती रहती हैं और ये वाटर साइकिल चलता रहता है साथ साथ में, एंड येट द सेम। लेकिन मैं फिर भी इतने सारे फॉर्म्स चेंज करने के बाद भी मैं सेम वही हूँ, बारिश की ड्रॉप, मैं वही बारिश की बूंद ही हूँ, मैं बारिश ही हूँ, मैं बिल्कुल भी चेंज नहीं हूँ। I descend to lave the drought atomies dust layer of the globe and all them And all that in them without me was seed only latent unborn देखिए ड्रॉट सूखा होता है लेव मतलब वॉश या वॉश करना डिसेंट नीचे एटॉमीज टिनी पार्टिकल डस्ट लेयर धूल की परतें। तो कह रही है कि देखिए मैं नीचे जब आती हूँ, पृथ्वी पे आती हूँ, बारिश बता रही है कि जब मैं नीचे आती हूँ तो मैं वॉश कर देती हूँ, मैं धोल डालती हूँ, मैं सब कुछ जो छोटे छोटे पार्टिकल हैं इस ग्लोब में जो धूल से भरी पड़ते हैं, मैं उन सबको धो डालती हूँ, सबको साफ़ कर देती हूँ और जहाँ पे सूखा है, हरियाली नहीं है, मैं उन सबको हरा भरा कर देती हूँ, बहुत ही फ्रेशअप कर देती हूँ, बहुत क्लीन कर देती हूँ और बहुत ही ब्यूटीफुल बना देती हूँ। जो सूखी सूखी चीज़ें होती हैं, मैं उनको भी बहुत अच्छा सा कर देती हूँ। एंड ऑल और सब दैट इन देम और उन सब में विदाउट मी मेरे बगैर जो सीड्स सीड्स होता है बीज। और वहाँ पे जो बीज हैं प्लांट्स के बीज जो लेटेंट होता है, छुपा हुआ हिडन तो जो ये छुपे हुए हैं अनबॉर्न है, बिना खिले हुए हैं, बिना ग्रो किए हुए हैं, वो भी जब मैं उन पे गिरती हूँ, जब मैं आती हूँ तो उन बीजों पे जब गिरती हूँ तो वो भी बॉर्न होते हैं और वो जो हिडन होते हैं, वो अब क्या होते हैं रिवील होते हैं, बाहर कम आउट करते हैं, बाहर आते हैं और ग्रो करते हैं। तो मैं इन सब के लिए इतना कुछ करती हूँ। And forever by day and night I give back life to my own origin तो क्या बता रही है रेन कि पूरा समय, हमेशा दिन और रात वो क्या करती हैं, अपनी ही जो प्रोसेस है उनका, जो स्काई से धरती पर आना, अर्थ पर आना और फिर उसे सी में इंक्लूड हो जाना, फिर वहाँ से वेपर फॉर्म में स्काई जाना, वहाँ क्लाउड हो जाना, फिर से बारिश बन के बरसना। तो ये वाला जो प्रोसेस है वो हमेशा चलता रहता है, ये साइकिल जो है रुकता नहीं है। तो वो ये कह रही है कि वो अपनी ही उत्पत्ति, जहाँ से उनकी उत्पत्ति होती है, जहाँ से वो आती हैं, उसी उसी प्रोसेस को वो रिपीट करती रहती हैं। या कह सकते हैं कि वो खुद ही को, जो अपने ही जीवन को वो बार बार, जो अपनी ही लाइफ को वो बार बार जो है लाइफ देती रहती हैं या जीवंत करती रहती हैं अपने ही प्रोसेस को, अपने ही वर्क को। And make pure and beautified it और सारी ही चीज़ों को बहुत प्योर कर देती हैं, शुद्ध कर देती हैं, खूबसूरत कर देती हैं। उनके आने से चारों तरफ हरियाली हो जाती है और सारी चीज़ें बहुत ही खूबसूरत सी दिखाई देने लगती हैं। ये है मतलब जो साइकिल होता है, वाटर साइकिल होता है, उससे क्या होता है कि जब बारिश होती है, उस प्रोसेस में एक प्रोसेस ये है कि जब बारिश होती है तो उससे चारों तरफ जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही ग्रीनरी ग्रीनरी, बहुत ही अच्छा खुशनुमा हो जाता है। Okay. For song issuing from its birthplace after fulfilment, wandering racked or unracked dully with the love returns. तो देखिए यहाँ पे जो सॉन्ग की बात हो रही है वो पोइट के सॉन्ग की बात हो रही है। अभी तक रेन की बात थी और अब यहाँ पे पोइट के सॉन्ग की बात हो रही है। तो क्या बात हो रही है कि वो पोइट जो है अपने सॉन्ग को इशू करते हैं, मतलब वो अपना पहले लिखते हैं फिर उसको कंपोज करते हैं और उसको फिर क्या करते हैं, बहुत अच्छे से उसकी परफॉर्मेंस करते हैं, हर सिटीज़ हर जगह पर जा कर के उसको परफॉर्म करते हैं, स्टेज शो करते हैं। वॉन्डरिंग होता है इधर उधर, यहाँ वहाँ जाकर, जहाँ अपने बर्थ प्लेस से जहाँ तक भी जा सकते हैं वहाँ से वहाँ पर जाते हैं और करते हैं, बगैर इसकी परवाह किए। रैकेट होता है केयर करना, अनरैकेट केयर ना करना। तो बिना इसकी परवाह किए कि लोग इसको पसंद करेंगे मेरे सॉन्ग को या नहीं करेंगे, उन्होंने कंपोज किया और उसको परफॉर्म किया, स्टेज शो किया। और उसके बाद जब लोगों ने उसको सुना, उस परफॉर्मेंस को देखा, तो उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया, बहुत तारीफ़ें करी। तो ये जो तारीफ़ें थी लोगों की, जो लोगों का अप्रिशिएशन था, वो क्या था, रिवॉर्ड था उस पोइट के लिए उनके सॉन्ग का, जो सॉन्ग उन्होंने लिखा और कंपोज किया और उसको इधर उधर परफॉर्म किया था, तो ये रिवॉर्ड था। तो सेम थिंग विद रेन, देखिए जो कंपैरिजन उन्होंने किया सॉन्ग, अपने सॉन्ग का और रेन, जो रेन का, रेन की क्वालिटी है कि रेन भी तो वही करती है, क्या करती है कि वो भी जो उनका वाटर साइकिल है वो चलता ही रहता है बगैर किसी की परवाह किए। डजेंट मैटर कि कोई खुश है या नहीं खुश है, उनको आना है, बरसना है, वो बरसती हैं, उनको फिर वापस जाके फिर गिरना है, तो वो बरसती हैं, अपने काम को करती रहती हैं, किसी को अच्छा लगे या ना लगे, अपने काम को खूबसूरती से करती रहती हैं, हर तरफ हरियाली फैलाती हैं, खुशियाँ लाती हैं, जहाँ सूखा है वहाँ हरियाली कर देती हैं, अच्छा कर देती हैं, फ्लावर्स, प्लांट, पृथ्वी सब के लिए अच्छा, वॉशेस सबको जो जहाँ पर धुल धुलाई की ज़रूरत है, डस्ट है, लेयर है, एटॉमीज, छोटे छोटे पार्टिकल, टिनी पार्टिकल्स को भी धो डालती हैं और चारों तरफ खूबसूरती खूबसूरती बिखेर देती हैं। तो ये बहुत खूबसूरत सी पोएम Walt Whitman की थी। होप कि आप लोग को पसंद आई होगी और आप इसको सुने और अपने कमेंट को ज़रूर दें। अपने ओपिनियन, आपका ओपिनियन बहुत ज़रूरी है, तो आप अपना ओपिनियन दें about this poem, about this explanation. Okay, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट पोएम के साथ। Till then good bye and take care.